सबसे पहले तो इस वीडियो को आज के रेट में जितने भी लोग इसको देख रहे हैं उन्स सभी को जन्मास्टमी के हार्दिक सुपकामना है और आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आज जन्मास्टमी की छूटी है उसके बावजूद भी किस कॉलेज में आज भी आप एडमिशन ले सकते हैं उसके बाद यूनिवर्सिटी ने किस यूनिवर्सिटी ने प्रवेश के लिए फिर से पोर्टल खोल दिया है और कब तक आप फिर से अवेदन कर सकते हैं ये भी बताऊंगा उसके बाद अगर मन पसंद कॉलेज में आपका नायम नहीं आया है तो आपके पस क्या और ये भी बताऊंगा उसके बाद प्री पी एजडी कोर्स वर्स की जो परिच्छा है उसकी डेड़ बढ़ गई है तो अब ये परिच्छा कब होगी ये भी बताने वाला हूं उसके बारे में बताँगा उसके सांसत और बहुत से न्यूज हैं जैसे कि यहाँ पर क्रिसी की पढ़ाई करने के लिए दो स्टुडेंट जो है विदेज जा रहे तो वो कौन है और कहां जा रहे यह बताँगा और कुछ उपलब्दिया है वो भी बताँगा तो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त राम वर्मा और स्वागत है आपका सीजी अजुके सन्नी यूटूब चैनल पर अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन बटन दबाना ना भूलिए क्योंकि यहाँ पर आपको चत्तिजगर के सिक्षा से जुड़े हुई हर कबर लगतार मिलती रहेगी और साथे साथ वीडियो को लाइक करते चलिए इससे मैं आपके लिए इसी प्रकार के वीडियो हमेशा बनाता रहूँगा तो चलिए फटा-फट स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर पहली कबर हम लेते हैं विलासपूर से तो CMD College में आज भी आप admission ले सकते हैं CMD महाविद्यल 30 अगस्त को किसना जनमास्टमी के दिन भी कुलर हैगा प्रवेस के कारे संपादित होते रहेंगे प्रभारी प्रचारे ने बताया कि जो चात्र चात्र है महाविद्यल में प्रवेस लेना चाहते हैं वो आज भी उपस स्थित होकर प्रवेस प्रक्रिया पूरा कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर रायगाड से खबर है तो अधिकांस स्टुडेंट ने सरकारी कॉलेज में फाम भरे है इसलिए सीटे फूल हो गई है नीजी समित कई कॉलेज में आविदन कम आया है तो नंद कुमार पतेल विश सितंबर तक ऑनलाइन आविदन कर सकेंगे दितिया चरण में जो आविदन मिलेंगे उसके बाद मेरिट सुची 10 सितंबर को राद 12 बजे तक चारी होगी ठीक है उसके बाद यहाँ पर यूनिवर्सिटी और कॉलेज प्रबंदन के लोगों का मानना है कि जो विद्यारती र प्रवेश लेनी की अंतिम्तिति यानि की कल है इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन के स्टुडेंट को प्रवेश लेना है इसके बाद यदि कॉलेज के पास आवेदन बच जाते है तो वे आये हुए आवेदन में से तीसरी मेरिट लिस्ट जारी कर सकेंग के सरकारी कॉलेज में तीसरी मेरिट लिस्ट जारी होगी कुलपती के विशेश प्रमिशन से 15 सितंबर तक प्रवेश ले सकते हैं सहीद नंद कुमार पटल विशेश दाला के पोर्टल खुलने के बाद अब स्टुडेंट जीनों ने पहले एडमिशन के लिए एक ही पर चुना था और सेकंड मेरिट लिस्ट निकलने के बाद भी उनका नाम नहीं आ सका है ऐसे स्टुडेंट अब दोबारा आवेदन कर कॉलेज का विखल पर चुज सकेंगे के बाद बालोस से खबर है तो हिमचंद यादाव विसोज देलेदूर के से संबंद जीले के तेरा सरकारी वा पांच निजी कॉलेज वे वीर्न संकायों के फरस्ट यर में एडमिशन का दर चल रहा है पहली मेरिट लिस्ट के अनुसार 31 अगस्त का समय दिया गया है इसके बास सितंबर में रिक्त सिटों के अधार पर सेकंट मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी प्रबंधन की माने तो लिस्ट जारी करने का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा ताकि सभी सिस्टों में स्टूडेंट प्रवेश ले सके लिट कॉलेज की तुलना में गल्स कॉलेज में कम आवेदन आये है इसलिए यहां एड्मिशन के लिए पोर्टल दोबारा खुल सकता है दुर्ग विश्व इद्याले की ओर से इसपस्ट किया गया है कि आवपलाइन प्रवेश की ववस्था नहीं है इसके अनुसार संकाय वार्ष सभी विश्यों के प्रथम सेमेस्टर में आउनलाइन ही प्रवेश दिया जाएगा इस सब के बावजूद भी को छात्र यदि आफ्लाइन प्रवेश लेता है तो उसे विश्यों इद्याले से नियमित छात्र की मानता नहीं मिलेगी इसके लिए छात्र और संबंदित महाविद्याले ही जिमेदार होगा तो यहाँ पर जिले के अठारा कॉलेज में पहरली मेरिट लिस्ट के अनुसार 31 मतलब कल तकी लास्ट डेट है अड्मिशन लेने का और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर बिलाई से खबर है तो परचा लिग कर बीएसी नर्सिंग के हजारों चात्रों के भविश्य के साथ खिलवार करने वाले चार अरूपियों को पूलिस ने गिरपतार कर लिया है इसमें एक कलरक एक चपरासी कॉलेज का एक पूर्व छात्रा और चपरासी का पडोसी सामील है चारों के खिलाब चतिसगर सारवजनिक परिच्छा अनुचित साधनों का निवारन अधिनियम 2008 की की धारा 10 के तहट अपरात दर्ज किया है चारों आरूपियों को गिरपतार कर रिमांड पर लिया गया है इधर आयू सुषय दहले ने सियम नर्सिंग कॉलेज से केंद्र की मानेता छिन लिया है प्रचारे को कारण बता नोटीज दिया गया है प्रचारे पर कारवाही को ल तो दो कॉलेज स्टाप समय चार आरूपियों पर गिरपतार हुए और केंद्र को भी बदला गया है उसके बाद अगली खबर जो है भिलाई नगर से आ रही है तो यहां पर दूसरी बार परिक्षा दिति में बदलाव किया गया है प्री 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 कोर्स वर् आप 11 दिसंबर को लिजाए कि जबकि पहले आठ दिसंबर को रखी गई थी परिक्षा तिति को निरस्त करते वे इसकी तिति बढ़ा दी गई है ग्यारा सिदंबर को दो पहर दो बजे से साम पांच बजे तक बी आईटी दूर्ग में परिक्षा होगी उसके बाद यहां प परिक्षा परिणाम गोशित किया है एक 28 अगस्त को तो इसके लिए मैंने कल ही उनिवर्सिटी नोटिपिकेशन आप देखिएगा 29 अगस्त का युनिवर्सिटी नोटिपिकेशन उसमें मने बता दिया वो आई बटन पर आप देख सकते उपर और प्ले लिस्ट में भी जा कर देखिए जो सेजी निवर्सिटी नोटिपिकेशन का प्ले लिस्ट है उसमें 30 अगस्त का यहां पर यह हम चन्द यादव का रिजल्ट मिलेगा आपको और यह सीएस विटीज द्वारा यह बढ़ाया गया है डेट को इसके बारें भी नोटिपिकेशन आपको वही पर मिलेगा उसके बाद यहां पर नैशनल टेस्टिंग एजेंसी एंटी ए ने कोरोना काल को देखते हुए नीट और जेई मेंस के नियमों में संसोधन किया है इसके तहट इस बार मेडिकल कॉलेज और आई आई टी में प्रवेश के दावरान उन विद्ध्यारतियों को प्रात्थमिकत नहीं जिद्दी जाएगी जिनकी उम्र अधिक है तो यहां पर जान के नियम मैं बता रहा हुँ जेई मेंस 2020 में जो नियम है वो थे मियास में अच्छे स्कोर वाला केंडिडेट मेरिट में उपर रहेगा मियास में भी नंबर बराबर है तो फिजिक्स और मैस से भी नहीं तो कैमिस्ट्री से मेरिट करेंगड़ अगर फैसलर नहीं हो पाता है तो कम गलत उत्तर देने वाले को प्राथमिक्ता दी जाएगी उसके बाद नीट का नियम दिच सुन लिजे तो बायोलोजी बटनी और जूलोजी में अच्छा स्कोर पाने वाला स्टूडेंट मेरिट में उपर होंगे बायोलोजी से फैसले नहीं हुआ तो केमिस्ट्री के मार्क्स देखेंगे तब भी फैसले नहीं हुआ तो जो अटेम्टेंट गलत उत्तर में कम अनुपात वाले स्टूडेंट को उपर होंगे इसके लिए प्रोसेस किया जा रहा है तो यह है नया इनियम अगर टाई हो जाता करेंगे नीट में निगेटिव मार्किंग का सिस्टम इस बार भी है तेरह सो मेडीकल सीटों के लिए राज जबर के तीस हजार परिक्षारती नीट में बैठेंगे और पच्चासी फीसद जो सीट है वो राज्य के स्टूडेंट के लिए रिजर्व है प्रदेश में इस सा वैपम के जरी है नर्सिंग कॉलेज के लिए प्रवेज परिक्षा होगी इसके बाद राइपूर से खबर है तो राजय सेवा परिक्षा 2020 के ऑनलाइन आविदन के दाउरान एक से अधीक बार फीस कटने की सिखायत उम्मीदवारों ने की थी बड़ी संक्या में सिखायत मि वे सभी अब्यर्ति जिनके दोरा परिक्षा में भाग लेने के लिए एक से अधिक बार बुक्तान किया गया है वे अपना अकाउंट संबंधी पूर्ण विवरन आयोक को भेज सकते हैं उम्मीदवारों को आयोक कारे लेके email id cgpsc.account.gov.in में पूरी जानकारी 15 सितंबर त दोर से भेजने को कहा गया है उसके बाद यहां में जांजगीर चापा से खबर है तो वर्स 2021 में ग्यारवी कक्षा में अध्यान रत अर्थिक रूप से कमजोर चात्र चात्रा को राष्ट इस्तर पर medical engineering से संबंदित प्रवेस परिक्षाओं के पार्ठे करम के लिए प्रव खबर है कि कुमारी हर्सिता चंद्रा का IELTS के एक्जाम एवन यूनिवर्सिटी प्रवेस परिक्षा उतिर्न करने पर MSC गिल यूनिवर्सिटी मोंट्रियाल में कनाडा इसनातक की पढ़ाई करने के लिए चैन हुआ है यहां विश्व की US रैंकिंग में 27 वे इस्थान पर एवन कनाडा की टू एंड रैंक यूनिवर्सिटी है उलेखनी है कि इस विद्याल में 36 गड़ से एक मात्र छात्रा कुमारी हर्सिता चंद्र का चैन हुआ है इसके अतिरिक्त हर्सिता का चैन यह अर्क यूनिवर्सिटी कनाडा गल्फ यूनिवर्सिटी कैनेडा विंडो स सार यूनिवर्सिटी जेम्स कुक यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया नेधर लेंड यूनिवर्सिटी के लिए भी हुआ था उसके बाद यहां पर पहली बार दो युवा कुरुशी की पढ़ाई करने विदेज जा रहे हैं तो यहां पर नक्सल प्रभावित इलाके की पहचान बने बस्तर जीले में रहने वाले रमेश चावड़ा और राजस चावड़ा ऐसे दो किसान हैं जो अपने बेटे को खेती के नए मुकाम तक पहुचाने के लिए अमेरीका और निधर लेंड भेचकर पढ़ाई करवा रहे हैं इन में से राजस चावड़ा के बेटे हितेश चावड़ा जहां निधर लेंड में पढ़ाई कर एक या दो महिने में वापस आ रहे हैं वही राहुल चावड़ा अमेरीका के डियस उनिवर्सिटी में पढ़ाई करने के लिए एक महिनी के अंदर जाने वाले हैं उसके बाद यहां पर बिलासपूर से खबर आ रही है तो परिक्षा विभाग के अधिकारी तक दो दो बार टी आर को चेक किये फिर भी सत्र दो हजा सत्र अटर के बैच में ब्येस सी आनर्स के एंथ्रपॉलजी के चट्वे सेमेस्टर के चात्र के को एक विशाय के बिना नंबर चड़ाई मार्क सिट दे दिये हैं चात्रों ने मा चात्रों की मार्क सिट में एंथ्रपॉलजी अब ट्राइप्स अब चट्रिस गड़ विशाय का नंबर ही नहीं चड़ाए हैं अब जब खुलासा हो गया है तो फिर से मार्क सिट देने विश्वज दलने निर्णाय लिया है अगे यहां पर देखते है कि कल से जो स्टार्ट हो चुकी है प्री बीएड और प्री डीलेट की परिक्षा उसके बारे में है तो कोरोना का कॉंसर टीका 12-18 वर्स के बच्चों के लिए प्रयोग किया जा रहा है इस राज्या में धान का नियुनितम समर्थन मुल्या क्या रहा जैसे सवाल प्री बीएड और प्री डीलेट के प्रवेस परिक्षा में पूछे गए गनीत तर्क सक्ति के प्रस्णों ने प्रक्षार्तियों को यहां पर उल्गा दिया है और वहीं पर बहुंस से स्टुडेंट यहां पर बहुंस सारे जीलों से खबर आया कि दली राजहरा से तो चतितगर प्रदेश महिला कांग्रेस कमिटी के उपाध्यक्ष एवं समास से भी सीरो मड़ी माथूर ने दली में वर्तमान दयने इस्तिति को देखते में भुपेश बगेल मुख्य मंत्री चतितगर सासन को पत्र लिखा है कि उन्होंने दिल्ली चिकल दली राजहरा में मेडिकल कॉलेज एंजिनियरिंग कॉलेज एवं संगीत महविद्याले खोलने की मांकी है उनके पत्र के अनुसर दली राजहरा भिलाई स्पात सयंत्र के लिए एक प्राण वायू के समान है इस सहर के ने देश के कई कलकार मुर्तिकर तथा प्रासासनिक अधिकारी दिये है तो यहां पर मेडिकल और रिजियरिंग तथा संगीत महविद्याले खोलने के लिए ग्यापन्स हो पग्या है तो यह था दोस्तों चतिजगण के सिक्षा से जुड़ होई तमाम खबरे यह खबरे आपको कैसी लिए अच्छी लगे तो लाइक कीजिए अपने सभी दोस्तों को सेर कीजिए तथा ऐसे लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद मिलते हैं कली वीडियो में